लास्ट की काफ़ी सारी वीडियोस के साथ में हम लोग joins के बारे में पढ़ते आ रहे हैं। हमने काफ़ी सारे joins के बारे में अभी तक बात कर ली है, हमने रिलेशनल डेटाबेसेस को स्टार्ट कर लिया है, हमने प्राइमरी की फॉरेन की का कॉन्सेप्ट को समझा, उसके बाद में हमने inner join के बारे में बात करी। लास्ट वाली रिसेंट वीडियो में हमने लेफ्ट ज्वाइन और राइट ज्वाइन के बारे में भी बात करी थी। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रॉस ज्वाइन के बारे में। क्रॉस ज्वाइन मेनली बहुत कम जगह यूज़ होता है और जहाँ पे यूज़ होता है जहाँ पर आपको पॉसिबल कॉम्बिनेशन को फाइंड आउट करना पड़ता है। अभी आपको थोड़ा कम समझ में आ रहा हो क्रॉस ज्वाइन क्या होता है, आपने बहुत ज़्यादा रेयर कंडीशन में क्रॉस ज्वाइन के बारे में देखा होगा और ये थोड़ा ट्रिकी टाइप हो सकता है अगर आप एक सॉफ्ट यानी आप एक एसक्यूएल डेवलपर बनना चाहते हैं, एक क्वेरी डेटा एनालिटिक्स में जाना चाहते हैं और तो आपको एक क्रॉस ज्वाइन का कॉन्सेप्ट पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये एक इंटरव्यू बेस्ड क्वेश्चन भी आपका हो सकता है कि जो इंटरव्यूअर आपसे क्रॉस ज्वाइन के बारे में पूछे और आपसे कुछ ट्रिकी हो सकता है कि आपने क्रॉस ज्वाइन के बारे में कभी पढ़ा ना हो, तो ये भी एक टाइप का ज्वाइन होता है जिसके अंदर हम पॉसिबल कॉम्बिनेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं, जिसके अंदर मैथमेटिक्स का एक होता है क्रॉस, यानी क्या होता है दो मैट्रिक्स को क्रॉस करके उसका जो प्रोडक्ट होता है उसको फाइंड आउट करने को यहाँ पर क्रॉस कॉम्बिनेशन कह सकते हैं। अब ये किस तरह से काम करता है, cross join are useful when you want every possible combination of row be to be present in database table. यानी क्या होगा कि अगर आपके टेबल में एक टेबल में चार रो है और दूसरी टेबल में चार रो है और आप चाहते हो कि दोनों टेबल के बीच में क्रॉस ज्वाइन अप्लाई हो जाए। अब क्रॉस ज्वाइन कैसे होएगा कि जो फर्स्ट वाली टेबल होगी आपकी, यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिया है, यहाँ पर आप देखिए ये क्रॉस ज्वाइन का एक हमारे पास एग्जांपल है कि टेबल वन के अंदर थ्री रोज है और टेबल टू के अंदर भी थ्री रोज है। अगर आप इन दोनों टेबल्स के ऊपर क्रॉस ज्वाइन अप्लाई करते हो तो क्रॉस ज्वाइन किस तरह से अप्लाई होगा, फर्स्ट वाली जो टेबल है यानी टेबल वन की जो फर्स्ट रो है वो एक डेटाबेस एक रिलेशन बनाएगी सेकंड वाली टेबल की तीनों रोज के साथ में। इसके साथ फर्स्ट प्रोडक्ट होगा, फर्स्ट वाले का सेकंड के साथ प्रोडक्ट होगा और इसी फर्स्ट वाले का थर्ड वाले के साथ प्रोडक्ट होगा। उसके बाद में फोर्थ रो कैसे होगी, फोर्थ रो में सेकंड वाले का वापस फर्स्ट के साथ में, सेकंड वाले का सेकंड के साथ में, सेकंड वाले का थर्ड के साथ में, वापस एक वापस क्रॉस प्रोडक्ट होगा और थर्ड वाले का फर्स्ट के साथ में, थर्ड वाले का सेकंड के साथ में, थर्ड वाले का थर्ड के साथ में। तो एक रिलेशन यहाँ पे क्रिएट होगा जिसको हम यहाँ पर क्रॉस एंट्रीज क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं मैथमेटिक्स के अंदर। अगर आप मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो तो आपने कुछ इस टाइप के चीज़ों के बारे में देखा होगा, उस टाइप की चीज़ों के बारे में पढ़ा होगा। तो यहाँ पर इसी तरह से ये क्रॉस ज्वाइन यहाँ पर काम करता है और हम एक एग्जाम्पल के साथ देखेंगे किस तरह से। और यहाँ पर आप देखिए कि एक टेबल है मील्स की और एक टेबल है ड्रिंक्स की। मील्स वाली टेबल के अंदर हमारे पास तीन एंट्रीज है, ऑमलेट, फ्राइड एग्स और सॉसेज। और ड्रिंक्स वाली टेबल के अंदर हमारे पास तीन एंट्रीज है, ऑरेंज जूस, टी और कॉफ़ी। अब इसके कॉम्बिनेशन किस तरह से क्रिएट हो सकते हैं, यानी अगर आप मेन्यू क्रिएट करना चाहते हैं तो लोग कितने कितनी चीज़ों को किस किस तरह से ऑर्डर कर सकते हैं। या तो लोग क्या मंगाएंगे, ऑमलेट मंगाएंगे, ऑमलेट के साथ में अपने पास तीन ड्रिंक्स है, या तो ऑमलेट के साथ में ऑरेंज जूस मंगा सकते हैं, या टी मंगा सकते हैं, या फिर कॉफ़ी मंगा सकते हैं। तो ये तीन कॉम्बिनेशन देखिए, एक ही चीज़ के साथ तीन कॉम्बिनेशन यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं। देखिए ऑरेंज जूस के साथ में ऑमलेट, फ्राइड एग और सॉसेज। देखिए ऑरेंज जूस ये तीन बार आ रहा है, लेकिन ये जो पूरी की पूरी टेबल है ये भी यहाँ पर एज इट इज यहाँ पर आ रही है। और वो के वो कॉम्बिनेशन, जैसे टी का यहाँ पर कॉम्बिनेशन है, टी के साथ ऑमलेट भी आ रहा है, टी के साथ फ्राइड एग्स भी आ रहे हैं, टी के साथ सॉसेज भी आ रहा है। इसी तरह से कॉफ़ी के साथ में ऑमलेट, कॉफ़ी के साथ में फ्राइड एग्स और कॉफ़ी के साथ में सॉसेज। तो इस टाइप के कॉम्बिनेशन को यहाँ पर क्रॉस जो ज्वाइन होता है उसके उसका हेल्प करके क्रिएट कर सकते हैं। तो ये इस तरह से यहाँ पर आपने एक रियल लाइफ एग्जांपल आपको बताया कि किस तरह से ये यहाँ पर क्रिएट होता है। इसी के साथ में मैंने ये वाला एक और एग्जांपल लिया है, इसको हम लोग रियल लाइफ में करने वाले हैं और इसके लिए हम लोग एक डेटाबेस के टेबल को क्रिएट करेंगे और डेटाबेस के टेबल के अंदर से हम एक क्रॉस ज्वाइन अप्लाई करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर एक कंपनी है जिसके पास कार के काफ़ी सारे मॉडल्स अवेलेबल है, कैमरी, कोरोला, प्रायस, इस टाइप के कुछ कार के मॉडल्स है, रैंडम मॉडल्स है। और यहाँ पर कार के जो कलर्स है, यानी क्या होता है, कंपनी मॉडल्स को क्रिएट कर सकती है। जैसे कि मैं अगर बात करूँ एक आईफोन की, तो आईफोन 14 सीरीज है। अब 14 के 14 में जब भी आईफोन लॉन्च होता है तो काफ़ी सारे वेरिएंट्स लॉन्च होते हैं। आईफोन 14 हो गया, आईफोन 14 प्लस हो गया, प्रो हो गया, प्रो मैक्स हो गया, तो चार मॉडल क्रिएट हो गए। तो यहाँ पर आप सोचिए कि यहाँ पर एक फ़ोन है, फ़ोन के चार मॉडल है और आईफोन क्या करता है कि हर बार सेम कॉम्बिनेशन ऑफ कलर वो रिप्रेजेंट करता है कस्टमर्स के साथ में। तो आप कलर एज्यूम कर लीजिए ब्लैक, रेड और सिल्वर कलर उसने आईफोन में क्रिएट करे, यानी उस आईफोन जो उसने आईफोन के जो प्रोडक्ट्स निकाले उसके लिए मॉडल्स निकाले उसके लिए इतने तीन कलर सिलेक्ट करें। अब क्या होगा कि आईफोन 14 के साथ भी वो तीनों कलर आएंगे, आईफोन 14 प्रो के साथ में भी तीन, तीनों कलर आएंगे, प्लस के साथ में भी तीनों कलर आएंगे और प्रो मैक्स के साथ में भी तीनों कलर आएंगे। तो इसी टाइप का कुछ एग्जांपल है जिसमें कार के मॉडल है और कार के कलर नेम है। अब कस्टमर कौन सा कलर कॉम्बिनेशन चूज करना चाहता है उसकी एक टेबल भी आप क्रिएट कर सकते हैं कि ब्लैक के साथ में ये तीनों कलर आएंगे, रेड के साथ में भी तीनों कलर आएंगे, तो सिल्वर के साथ में भी तीनों कलर आएंगे। तो ये एक क्रॉस ज्वाइन की यहाँ पर एक एग्जांपल हो गया जिसमें ये दो टेबल का यूज करके हमने सारी एंट्रीज को एक दूसरे के साथ क्रॉस कॉम्बिनेशन यहाँ पर कराया है। तो इसी तरीके से ये यहाँ पर काम करता है और हम एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। सबसे पहले मैं MySQL यहाँ पर ओपन कर देता हूँ। मैं टर्मिनल को यहाँ पर सबसे पहले क्लोज करूंगा और तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं यहाँ पर हमारा जो प्रीवियसली यूज डेटाबेस था Mohit Codes वाला डेटाबेस, उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं लेट से मैं एक टेबल को क्रिएट करता हूँ। मैं लिखूंगा क्रिएट टेबल और टेबल लेट से कि मैं एक रेस्टोरेंट चलाना चाहता हूँ। अगर आपने रेस्टोरेंट में सुना होगा तो सबवे एक रेस्टोरेंट है जिसके अंदर आप आपके हिसाब से कॉम्बिनेशन को क्रिएट करके आपका सैंडविच, बर्गर और फ्रैपिस वैपिस काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल होती है। तो उसके अंदर से जो कॉम्बिनेशन आप सिलेक्ट करोगे वो कॉम्बिनेशन आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अब क्या करें कि जो कॉम्बिनेशन है वो डेटाबेस ही हमको खुद क्रिएट करके दे दे तो कितना मज़ा आ जाएगा। तो मैं एक सैंडविच नाम का क्रिएट कर लेता हूँ। मैं लिखूंगा सैंडविच नाम का एक टेबल क्रिएट करूँगा और उस टेबल के अंदर दूसरे वेराइटी ऑफ सैंडविच के यहाँ पर नाम होंगे। यहाँ पर मैं सैंडविच लिख देता हूँ और ट्वेंटी कैरेक्टर्स इसका नेम कर देता हूँ। सिर्फ एक ही टेबल मैं यहाँ पर एक ही एंट्री यहाँ पर क्रिएट करूँगा। तो यह क्या होगा, सिलेक्ट, मैं लिखूंगा सिलेक्ट स्टार फ्रॉम सैंडविच करूँगा। तो अभी यहाँ पर मेरे को एक एम्प्टी सेट यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि अभी तक हमने इसमें कुछ भी इंसर्ट नहीं किया। अब मैं इसके अंदर इंसर्ट करता हूँ, इंसर्ट इनटू सैंडविच, और सैंडविच का मेरे को सिर्फ नाम एंटर करना है। उसके बाद में वैल्यूज मेरे को ऐड करनी पड़ेगी। वैल्यूज़ के अंदर लेट से कि सबसे पहला अगर सैंडविच की बात करूँ तो सबसे पहला नॉर्मल सैंडविच हो सकता है, या फिर वेज सैंडविच हो सकता है, या फिर चीज़ सैंडविच हो सकता है। मैंने यहाँ पर जो भी नाम लिखे ये रैंडम नाम लिखे, हो सकता है कि कुछ और भी नाम हो, और अगर मेरे से कुछ गलती होगी तो आप उसको इग्नोर कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या लिखा है मैंने, इंसर्ट इनटू सैंडविच, वैल्यूज़ के अंदर नेम चीज़, तो थोड़ी मैंने यहाँ पर मिस्टेक भी कर दी है, तो मेरे को यहाँ पर एक सेमी कॉलन को ऐड करना चाहिए था, जो मैंने अभी यहाँ पर कर दिया। और यहाँ पर क्या आ रहा है, column count doesn't match value count at row one. तो मेरे को इस तरह से लिखना चाहिए। मेरे को ये वाला इसको भी ब्रैकेट में डाल दूंगा और इस वाली एंट्रीज को मैं वैल्यू में डाल दूंगा। तो सिंपल हमारी तीन रोज यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। जैसा आप देख सकते हैं तीन रोज क्रिएट हो गई, नॉर्मल, वेज सैंडविच और तीन सैंडविच। अब मैं एक और टेबल को क्रिएट करता हूँ। मैं लिखूंगा क्रिएट टेबल वेजेस, वेजेस की मैं टेबल क्रिएट करता हूँ। अब वेजेस में आप डिफरेंट वेजेस को ऐड कर सकते हो। जैसे कि इस वाली टेबल के अंदर सबसे पहली अगर मैं वेजेस की बात करूँ तो मैं लिखूँगा वेजी वन और वेरिएबल कैरेक्टर ट्वेंटी कर देता हूँ इसको, ट्वेंटी एंड वेजी वन होगी, वेजी टू होगी यहाँ पर। मेरे को यहाँ पर एक ही वेजी को ऐड करना चाहिए था, तो मैं लिखूँगा क्रिएट टेबल वेजी और वेजी का यहाँ पर नाम आ जाएगा। मैं लिखूँगा वेजीज, वेजीज नेम, मैं लिखूँगा वेजीज अंडरस्कोर नेम जो कि होगी वेरिएबल कैरेक्टर, ट्वेंटी कैरेक्टर्स हो सकते हैं, और ये एक हमारी टेबल को यहाँ पर क्रिएट कर दूंगा। अब इस टेबल के अंदर भी मैं यहाँ पर एक काफ़ी सारी इंसर्ट इनटू लिखूंगा वेजेस, और वेजेस के अंदर मेरे को वेजेस का नाम एंटर करना पड़ेगा। वेजेस अंडरस्कोर नेम करता हूँ और वेजेस अंडरस्कोर नेम करके मैं सारी की सारी वेजेस को यहाँ पर एंटर कर दूंगा। मैं लिखूंगा वैल्यूज़, और वैल्यूज़ के अंदर मैं यहाँ पर वेजेस डालता हूँ। सबसे पहली वेजेस की अगर मैं बात करूँ तो आ जाएगा पत्ता गोभी डाल देता हूँ वेजेस के अंदर, पत्ता गोभी आ जाएगा। दूसरी वेजी की अगर मैं बात करूँ तो आ, टोमेटो और क्या क्या डालना है आपको, चीज़ डाल सकते हैं सैंडविच के अंदर, चीज़ एंड ऑनियन हो जाएगा, और वैरायटी ऑफ चीज़ें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, सॉसेस को ऐड कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। अगर मैं अब यहाँ पर लिखता हूँ सिलेक्ट, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम वेजेस, तो क्या होगा कि सारी सारी वेजेस यहाँ पर पत्ता गोभी, टोमेटो, चीज़, ऑनियन यहाँ पर रिटर्न हो जाएगी। अब आप देखिए मैंने क्या करा, मैंने यहाँ पर सिंपल दो टेबल्स को क्रिएट करा, वेजेस को क्रिएट करा और उसी के साथ में मैंने सिलेक्ट स्टार फ्रॉम सैंडविच करा, तो ये सारे के सारे सैंडविच मेरे को रिटर्न हो जाएंगे। नॉर्मल वेज और चीज़ सैंडविच, वेराइटी ऑफ सैंडविच यहाँ पर आप एज्यूम कर सकते हो। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं एक ऐसी टेबल को क्रिएट करना चाहता हूँ जिसके अंदर इस सैंडविच और सारी वेजेस का एक कॉम्बिनेशन मेरे पास क्रिएट हो जाए। तो क्या कर सकते हैं, नॉर्मल के साथ में ये सारी वेजेस आ सकती है, वेज के साथ में ये सारी वेजेस होनी चाहिए, चीज़ के साथ में ये सारी वेजेस होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर क्रॉस ज्वाइन का यूज करूंगा, मैं लिखूंगा सिलेक्ट स्टार फ्रॉम सैंडविच, यहाँ पे लिखूंगा क्रॉस ज्वाइन, किसको ज्वाइन कर दो, वेजेस को यहाँ पर ज्वाइन कर दो। और जैसे क्वेरी सेट रन करूंगा तो आप देखिए चीज सैंडविच के साथ पत्ता गोभी, वेज सैंडविच के साथ पत्ता गोभी, नॉर्मल सैंडविच के साथ पत्ता गोभी। तो यहाँ पर आप देखिए किस तरह से एक क्रॉस ज्वाइन यहाँ पर क्रिएट हो गया है। और क्रॉस ज्वाइन की एक खासियत क्या होती है कि जो ये फोर रो है और ये थ्री रो है, और अगर फोर इंटू थ्री आप इसका प्रोडक्ट करोगे तो ट्वेल्व रोज यहाँ पर हमको रिटर्न होगी। तो ये एक क्वेश्चन हो सकता है, अगर मैं इंटरव्यू बेस बात करूं तो ये इंटरव्यू में भी आपके लिए क्वेश्चन हो सकता है कि अगर आपने एक क्रॉस ज्वाइन लगाया, फर्स्ट टेबल में इतनी रोज अवेलेबल है, लेट्स से कि फोर रोज अवेलेबल है, सेकंड टेबल के अंदर थ्री रोज अवेलेबल है, अगर आप दोनों टेबल्स को पर क्रॉस ज्वाइन अप्लाई करते हो तो आपके पास कितनी टेबल्स आएगी, तो आंसर होगा आपका फोर्टीन। तो इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, इंटरव्यूअर आप पूछ सकता है कि क्रॉस ज्वाइन कहाँ होता है, किस जगह यूज होता है। तो इस टाइप के अगर कॉम्बिनेशन क्रिएट करना है तो एग्जाम्पल आप पूछ, बोल सकते हो कि अगर आप सबवे में गए तो इस टाइप का भी एग्जाम्पल दे सकते हो, या फिर एक कार वाला एग्जाम्पल दे सकते हो कि कार और कार के कलर, तो कार मॉडल और कार कलर में कितने वेरिएशन क्रिएट हो सकते हैं। एक मैंने आपको मोबाइल्स का एग्जांपल बताया, और भी काफ़ी सारे एग्जांपल्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे इंटरनेट पे, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हो। मैंने दो तीन एग्जांपल यहाँ पर आपको बता दिए। तो यही था हमारा कुछ क्रॉस ज्वाइन का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको क्रॉस ज्वाइन सही से समझ आ गया होगा। अगर किसी भी चीज़ में दिक्कत आती है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। इसी के साथ में वीडियो एंड करने से पहले बताना चाहता हूँ, अगर अभी तक आपने हमारी इस एसक्यूएल प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं करा है तो आप हमारी इस एसक्यूएल प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आपके दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। काफ़ी और एक्साइटिंग कॉन्सेप्ट्स और चीज़ें अभी हम लोग इस प्लेलिस्ट में अपलोड करने वाले हैं, तो make sure to check out this playlist. और मैं मिलता हूँ आपको एसक्यूएल प्लेलिस्ट की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।